फर्स्ट paper leak हुआ है तो कहीं ना कहीं तो सेकेंड का भी कुछ न कुछ तो ज़रूर होगा।
हम्म।
जिस सेंटर से लीक हुआ है उस सेंटर पर सेकेंड का भी तो एग्ज़ाम हुआ होगा।
हम्म।
जब से फॉर्म डाले हैं तब से तो उसी पर लगे हुए थे।
हम्म।
पूरा कन्फर्म होकर कहते हैं कि सेकेंड का भी कैंसिल किया जाए।
पूरा कंफर्म हुए कहते हैं कि सेकंड ईयर कैंसिल किया जाए।
सेकेंड का भी किया जाए।
नमस्कार, स्वागत है आपका thepanchayat में। मेरा नाम है विशाल। अभी हम मौजूद हैं भिखना पहाड़ी के इलाके में और जिस भवन में मौजूद है उस भवन का नाम है भारती भवन लॉज। और यहाँ पर आने का जो वजह है आपको बता दें, तेईस दिसंबर को bihar SSC cgl 3 का पीटी परीक्षा हुआ था। पीटी परीक्षा जो प्रथम पाली का था उसका paper leak हो गया था परीक्षा केंद्र में जाने से कुछ देर बाद। ऐसे में देखिए, कई छात्र को जब पता चला कि ये परीक्षा paper leak हो गया है तो कई छात्र आक्रोश में आ गए और सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो गया। दो दिनों के बाद बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने एक पत्र जारी किया जिसमें साफ तौर पे लिखा गया था कि प्रथम पाली का जो सीजीएल पीटी परीक्षा था वो रद्द किया जाता है। अब रद्द होने के बाद तमाम लोगों के मन में संशय है कि हमारा जो भविष्य था अधर में लटक गया, हमने तैयारी की थी, वो परीक्षा लीक होने के कारण हमारा भविष्य बर्बाद हो गया है। हम सीधे तौर पे छात्रों से जुड़ने की कोशिश करेंगे। भिखना पहाड़ी के इलाके में आपको पता होगा छात्रों की ज़्यादा संख्या में लोग यहाँ पे रहते हैं और यहाँ से पढ़ाई करते हैं। आसपास के बहुत सारे आसपास में कोचिंग सेंटर हैं। क्या नाम हुआ सबसे पहले ये बताइए।
जीतू गुप्ता।
ये बताइए कि बिहार एसएससी की आपने एग्ज़ाम दिया है, पहला प्रथम पाली था आप लोगों का, सेकंड था।
जी। जी नहीं सेकेंड था मेरा।
सेकंड तो एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुआ, लेकिन कैसा गया एग्ज़ाम?
एग्ज़ाम तो ठीक ठाक गया है।
एग्ज़ाम ठीक गया है, उम्मीद है कि हो जाएगा।
जी। उम्मीद देखिए कटअप पर निर्भर करता है आपकी।
हम्म, ये बताइए कि प्रथम पाली वाला परीक्षा का जो पेपर था वो लीक हो गया। जब आप लोगों को पता चला हो तो लग रहा होगा कि अब कहीं हमारा भी लीक ना हो जाए, ऐसा कुछ मन में डर लग रहा था क्या?
जी देखिए अगर जब फर्स्ट paper leak हुआ है तो कहीं ना कहीं तो सेकेंड का भी कुछ न कुछ तो ज़रूर होगा।
हम्म।
जिस सेंटर से लीक हुआ है उस सेंटर पर सेकेंड का भी तो एग्ज़ाम हुआ होगा।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ भी वही वही टीचर होंगे उस समय।
हम्म। हम्म।
तो उनका उनके पास होगा तो वो भी तो कभी ना कभी तो कुछ सोचे होंगे कि सेकेंड का भी चला।
मन में डर जरूर है कि कहीं ना कहीं वहाँ उसमें भी धांधली हुई होगी, उसमें वो भी पेपर कहीं ना कहीं लोगों के पास गया होगा,
हाँ। जी ये तो डर है पूरा है।
डर है। कितने साल से तैयारी कर रहे थे बिहार एसएससी का?
जब से फॉर्म डाले हैं तब से तो उसी पर लगे हुए थे।
हम्म। अ, कितने साल से पटना में रह रहे हैं?
लगभग पाँच साल हो गया।
पाँच साल से पटना में रह रहे हैं। और बिहार एसएससी का ये 2014 में आया था आखिरी टाइम, फिर दोबारा ही आया आठ साल के दरमियान, आठ साल बाद आया था ये फॉर्म,
जी आठ साल पर आता ही है। आठ और फिर लगता है दो हज़ार तीस तक ही आएगा।
आठ साल बाद 2030 तक आएगा।
जी।
बताइए कि जिसका एग्ज़ाम कैंसिल हो गया वो अब दोबारा एग्ज़ाम देंगे। आयोग ने बताया है कि 45 दिनों के अंदर में तारीख का ऐलान किया, कैंसिल हो गया वो अब दोबारा एग्ज़ाम देंगे। आयोग ने बताया है कि 45 दिनों के अंदर में तारीख का ऐलान किया जाएगा, उसके बाद दोबारा जो प्रथम पाली का जिसका कैंसिल हुआ लिया जाएगा। आप लोगों को डर है कि जिस तरीके से आप लोग कह रहे हैं कि हमारा भी हो सकता है, तो कैंसिल आप लोग भी चाहते हैं करवाना क्या?
जी पूरा पूरा कन्फर्म होकर कहते हैं कि सेकंड का भी कैंसिल किया जाए।
पूरा कंफर्म हुए कहते हैं कि सेकंड ईयर कैंसिल किया जाए।
सेकंड का भी किया जाए।
हम्म।
क्योंकि अगर जो हम लोग को पैंतालीस जो फर्स्ट फर्स्ट जो है फर्स्ट का जो एग्ज़ाम हुआ है अगर जो कैंसिल हुआ है तो हम लोग का भी किया जाए।
हम्म। पेपर कैसा आया था, मिला जुला करके अगर बात करें तो कैसा पेपर था?
मिला जुला कर कह सकते हैं कि मैथ और रीजनिंग तो इजी था।
हम्म।
जीएस थोड़ा बहुत जीएस भी ठीक ठाक था थोड़ा सा साइंस हार्ड था।
साइंस थोड़ा हार्ड था।
जी।
ठीक।